नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। बांसवाड़ा सीट पर दिग्गज नेता महेंद्रजीत सिंह मालविया को हराकर बड़ी जीत दर्ज करने वाले bhartiyaadivasiparty सांसद rajkumarroat इन दिनों काफी चर्चा में हैं। एनडीए की सरकार बनने के कुछ दिन बाद चर्चाएं चली थी कि rajkumarroat एनडीए में शामिल होने वाले हैं। अब ये कयास थमे ही नहीं थे कि एक बार फिर इस बात की चर्चा ने जोर पकड़ लिया, क्योंकि rajkumarroat और उनकी पार्टी के विधायक मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा से मिलने पहुंचे। इसकी फोटो भी जारी हुई है। सीएम भजनलाल शर्मा से मुलाकात में नवनिर्वाचित सांसद rajkumarroat के साथ प्रतापगढ़ जिले की धरियावद विधानसभा से विधायक थावरचंद और बांसवाड़ा जिले की बागीदौरा विधानसभा से विधायक जयकृष्ण पटेल थे। इस मुलाकात के बाद सियासी चर्चाएं जरूर तेज हैं, लेकिन rajkumarroat से कई बार एनडीए में शामिल होने को लेकर सवाल पूछा गया है, जिसमें वह कह चुके हैं कि वह स्वतंत्र ही काम करेंगे। हालांकि लोकसभा चुनाव कांग्रेस के समर्थन में लड़ा था। दरअसल बताया जा रहा है कि rajkumarroat डूंगरपुर जिले की 84 विधानसभा से विधायक थे। उन्होंने विधायकी के साथ ही चुनाव लड़ा था। अब जब वह सांसद बन चुके हैं तो अपनी विधायकी से इस्तीफा देने विधानसभा अध्यक्ष वासुदेव देवनानी से मिले और इस्तीफा दिया। इसके अलावा बागीदौरा से विधायक बने जयकृष्ण पटेल के कुछ दस्तावेज पूरे करने थे, इसलिए राजकुमार उनको लेकर गए थे। साथ ही धरियावद विधायक थावरचंद की छात्रवृत्ति को लेकर मांग थी, जो सीएम के सामने रखी। आपको बता दें कि 8 महीने पहले बनी bhartiyaadivasiparty के राजस्थान और madhyapradesh में 4 विधायक हैं। अब 84 विधानसभा में उपचुनाव होंगे, जहां bhartiyaadivasiparty का दबदबा भी है। देश और दुनिया की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए आप देखते रहिए SPN9news।